जेनरेशन जे एमाथी की बूदपाट ली सके हैं देखे मित्रो सेना में जो जवान होता है युद्ध की भूमी में मरने के लिए जाता है इसलिए को उसको तंखा मिलती है उसको तंखा मिलती है डिश्द्वे सेना का जवाण ही की भूमी मरने के लिए कंटी को प्यार कहता है अगर आप अपने जीवन में किसी चीज को प्यार करों मैं आपको इंगो दहां देना चाहता辅ँ आम तोर पर महिनाओं का सुखह कैसा होता है मैं गलती करुई तो सब माता मैं जपीछामा करें क्योंकि मेरा नता ठोड़ा कम है से अलेकि लेकिन आम तोर मैंता क्यूंत कर्षिए जबाई लेकिन अब फीया करते और तैयरी कर रही है इतने में कहीं एकाथ चपाती में से भाप निकल आती है स्टीम निकल आती हो उसकी उंगली पर फड़ी चल जाती है है तो वो कुछ दवय बगये लगाती है लेकिन हर पल देखती है गंटी कब बजेगी है वो इंतजार करती है कि पती देव आए और ये चाहती है कि पती देव मेरी उंगली में जो जल्या हूँ जलन हो रही है इसको फील करे और वो भी चाहती है कि बच्चे देखते नहों तो उस पर फूंग भी लगा दे चाहती है ना मैं गलत हूँ तो मुझे शमा करना लेकर उसका मन करता है कि इस चपाती को बनाते बनाते अकर वो जली है तो जलन को नोटिस किया जाए और वो भी सुप्रीम के मांदेम से नोटिस किया जाए और पचानाच पार फूंग लागा है खाना प्रॉस्ते समय भी उय्यू करेज नहीं तो कपड़े खराफम करीकर वञट्टाव करों कभ फ्रीक हंए न न Свय जल गए थी नए और लेकिन वही मा आप गोही माई mejorar बाजा में सब्य लेने भी है सारी का स्टोन लगाया, डिसकाउंट तीस पुंटी पुरसंट आए क्या होगा सबजी पाजू में वो सारी के दुकान में जाए गया और सारी के दुकान में बड़िया बड़िया साजी है 20% डिसकाउंट है उसका मन करता ये लूगो, बोलो, ये लूगो और इचने में खबराती हैं कि फ्रणाने महले में आग लगी है, वो तुरंट वहां से भागती हैं, साड़ी, पैसे, जो भी होगा बूल जाती है, दोड़ती है, और जाकर कि देखती है, अपना खुद का घर जल रहा है, तो चीखती हैं, बड़े बड़े तंदुरस लोग, कि अब बुझाने के लिए पानी डाल रहा है को यह डाल रहा है और जाकर को चीकती है अरे मेरा बेटा अंदर है और अंदर है सारे मरद लोग एक बुस्ने का मोँ देखते हैं इंदजार करते हैं क्या हुआ होगा और तब तब वो मां उस ज़ट विए मकान में कुद पढ़ती है बच्चे को लेकर के आती है बच्चों को लेकर के आती है बाप के कारण जिसने उंगली पर ज्रंग के कारणों को पतास बार फूंक लगाती है उस माता के भीतर शक्ति का रूप होता है जो बेटा होता तो कुझ पढ़ती है दोस्ते अब है यहीं से पादा होता है निर्फे यहीं से पादा होता है मुझे स्मरण है मैं 1992 में स्रीनेगर गया तो लाल चोक में तिरंगा जंडा फ़रा निकली है और आतंगवाद बड़े पूर जोर में था और आतंगवादी हंदोस्तान के तिरंगे जंडे को जमीन पर रोंते थे उसको जलाते थे उसको अफ्मानित करते थे तिरंगे जंडे से अपनी कार साफ कर रहे हैं जूते साफ कर रहे हैं और कैमेरा के सामने साफ करते थे ये दरश मेरे दिल में आख पता है हमने के आतरा निगाली थी गन्या कुमारी से तिरंगा जंडा लेकर के चल पड़ी थे हम और तै कि यह था कि हम स्रीनगर के लाल चौक में जाकर के तिरंगा जंडा फैराएगे मेतरों हम निकले निकले तो स्रीनगर के अंदर आतरा जंडा फैराएगे थे दिवारों पर लिखाता है कि हम देखते हैं कि किसने अपनी मा का दूद बिया है जो स्रीनगर के लाल चौक में जंडा फैरा करके वापिस जाय जब मैं एकनी आत्रा करन्या को मैंने से लेकर करके चलते चलता है थेडराबाद पहुंचा तो मुझे वहाँ से पोस्टर रोगे रेकर फोटो ये सब मरे पास आया और मैंने हैडराबाद से अपनी स्पीच बदल दी मैंने अपने भाशन का रोग रोग बदल गया है मेरा भीतर से आवाज उती है और मैंने हैडराबाद की सभा में ललकार किया था उसके बाद मैं एक मैने के बाद 26 जनवरी को सिजने करके लाग चौक में पहुंच रहा था और तब मैंने कहा था मित्रहू समय कि अगर वीडियो क्लिपिंग हो गए ता आप देख सकते हैं और मैंने भरी सभा में हैडराबाद में कहा था मैंने का मुझे आतंगवादी ने मुझे ललकार आ रहे और आतंगवादी ने कहा कि किसने अपनी माटा दूद की है जो 26 जनवरी को सिजने करके लाल चौक में पहुंच रहा हुगा मैं बुलेट टूप चैकेट पहिन करते नहीं आउगा मैं बुलेट टूप गाड़ी में नहीं आउगा हाथ में सर्फ तरंगा जंडा लेकर गाउगा और फैसला 26 जनवरी को सीरे करकर लाल चोक में होगा किसने अपनी मा का दूथ किया और मित्रों में समय पर गया तरंगा जंडा फैराया और आज आपके साथ लेख़़गा यह मैं आपके अंग्राजियों साहर नहीं लट रहा हूं मित्रों बड़े लंबे अरसे लट रहा हूं